Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, इस वीडियो में हम बात करने वाले E S I C U D C की, ठीक है। सो अभी मेंस का रिजल्ट आया है। सो उसमें जो HIGHEST मार्क्स आए हैं, एक तो हम वो देखेंगे कि HIGHEST मार्क्स किसके आए हैं और कितने हैं, ठीक है। और मैं आपको सारी कट ऑफ बता देती हूँ कि रीजन वाइज कितनी है और मतलब और HIGHEST कौन सी स्टेट की कट ऑफ गई है, कौन से रीजन की कट ऑफ गई है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहले HIGHEST मार्क्स की बात करें तो आप देख सकते हैं जो HIGHEST मार्क्स गए हैं वो है 182.25। सो काफ़ी अच्छे मार्क्स है आउट ऑफ 200। अगर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में गए हैं 48.75 आउट ऑफ 50 है ये, ठीक है। और अगर बात करें क्वांट की 48.75, जनरल अवेयरनेस की बात करें 35.75 एंड जनरल इंटेलिजेंस की बात करें तो 49। सो बहुत अच्छे मार्क्स हैं, आप देख ही सकते हैं। इंग्लिश में भी कितने अच्छे हैं आउट ऑफ 50, क्वांट में भी आउट ऑफ 50, तो सब में आउट ऑफ 50 हैं, बस थोड़े जीए में कम है, बट आप देख ही सकते हैं कि कितने अच्छे मार्क्स गए हैं आउट ऑफ 200, 182.25। सो ये है topper E S I C U D C mains के। सो गाइज, आप भी अपने ज़रूर मार्क्स कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि आपके कितने आए मार्क्स, ठीक है। बाकी अगर सेकंड पे देखें तो इनके 181.75, मतलब जनरल इंटेलिजेंस में देखें तो 48.75, जनरल अवेयरनेस में 36.75, क्वांट में देखें तो 47.5 और इंग्लिश में देखें तो 48.75। तो हो गए टोटल 181.75। सो अगर हम देखें कि कट ऑफ HIGHEST किसकी गई है, सो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दिल्ली की कट ऑफ सबसे HIGHEST गई है 150.75 जनरल की। और अगर हम देखें कि दिल्ली में एससी की गई है 125.75, एसटी की 119.25, ओबीसी की 137.75 और ईडब्ल्यूएस की 140.25। सो टोटल मतलब जो जनरल की है वो है 150.75। अगर लोएस्ट देखें कि कौन सी स्टेट की लोएस्ट गई है, सो 138.25 जो है वो लोएस्ट गई है। सो ये झारखंड की भी है, ठीक है, और बिहार की भी इतनी ही गई थी, बिहार की गई है 138 जनरल की, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की 136 और 111.25 एससी की गई है। और एससी, एसटी और ओबीसी की यहाँ पर वैकेंसीज नहीं थी तो इसलिए यहाँ पर कट ऑफ नहीं है। बाकी गाइस, जिसका भी सिलेक्शन हुआ है तो कंप्यूटर स्किल टेस्ट का प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दीजिए। तो ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड कर रखा है कि इसके अंदर क्या-क्या आता है और कितने मार्क्स का होता है, ठीक है। खाली क्वालिफाइंग इन नेचर है, लेकिन उसमें सिलेक्शन बहुत कम लोगों का होता है। सो प्लीज़ उसे अभी से ही प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दीजिए। फाइनली आपका रिजल्ट तो आ ही चुका है और आपको पता भी लग गया होगा कि कौन मतलब कौन क्वालिफाई मतलब मेंस में सिलेक्टेड है, ठीक है। सो ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में कि आपके कितने मार्क्स आए हैं और सेक्शनल बताइएगा कि हर सेक्शन में कितने मार्क्स आए हैं। सो जिनका भी मतलब सिलेक्ट जो भी सिलेक्ट हुए हैं मेंस में, सो उनको कॉन्ग्रेचुलेशन।
और जिनका नहीं हुआ सो अब आगे जो है R R B P O और क्लर्क के एग्ज़ाम आ रहे हैं, सो गाइस उस पर फोकस कीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एस बी आई क्लर्क भी आने वाला है, सो इन एग्ज़ाम पे फोकस कीजिए। और बाकी E S I C M T S की जो है अब आप देख लीजिएगा थोड़ी हाई कट ऑफ जाने के चांसेस हैं, क्योंकि UDC में भी लोग कह रहे थे कि लो जाएगी थोड़ी कट ऑफ, तो आप देख ही सकते हैं 150 हाई कट ऑफ गई है। तो MTS में भी पूरे चांस है कि थोड़ी कट ऑफ हाई रहने के चांसेस हैं, क्योंकि एक तो पेपर जो है उसका इससे तो इजी आया था, ठीक है। सो काफ़ी लोग बहुत अच्छा अटैम्प्ट करके आए थे, तो डेफिनेटली उसकी कट ऑफ थोड़ा सा हाई जाने के चांसेस है। अगर कोई भी डाउट होता है आपको, मतलब किसी भी एग्जाम से रिलेटेड, चाहे वो एस बी आई क्लर्क हो, आर आर बी पी ओ हो, आर आर बी क्लर्क हो, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सो, बाकी आप अपने सेक्शन मार्क्स ज़रूर बताइएगा एंड टोटल मार्क्स कितने आए, सो, ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। सो, अगर कोई भी डाउट है तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.